जी सर, आज बत्तीसवां दिन है, क्या कुछ है?
हम 32 दिन से केएमपी टोल प्लाजा मांडोठी पर धरनारत है और आज एक महान संत रविदास जी का जन्मदिन है। और महान संत रविदास जी ने हमें सिखाया कि गरीब में कोई अंतर नहीं होना चाहिए, गरीब और अमीर में सबको बराबरी का दर्जा मिले। और जो संत ने मार्गदर्शन दिलाया उसका हम अनुसरण करते हुए आज हम ये कहते हैं कि समाज को भी जागरूक होकर के भी अकेले किसानों की लड़ाई नहीं है, या अकेले किसी जाट परिवार की या दूसरी जो कृषक जातियां उनकी लड़ाई नहीं है, ये गरीब भाइयों की लड़ाई भी है, दलित समाज की लड़ाई भी है। क्योंकि जब जमीन का अधिग्रहण होता है तो सबको नुकसान होता है। तो आज संत रविदास जी की जयंती पर हम नमन करते हुए रविदास जी को और सर्व समाज से आग्रह करते हैं कि इस आंदोलन के लिए सबका साथ चाहिए, ब्राह्मण से लेके दलित भाई तक का इसमें योगदान होना चाहिए। यही हमारी समाज से प्रार्थना है। जब समाज में समरसता रहेगी, एकता रहेगी और संत रविदास जी के दिखावे मार्ग पर चल करके हम सबको एकजुट होकर के आगे बढ़ेंगे। हरियाणा के लिए एसवाईएल का पानी लेके आएंगे, इनके लिए उचित जमीन अधिग्रहण का मुआवजा लेकर आएंगे। तो जितनी भी जो हमारी लड़ाई है, चाहे वो जमीन अधिग्रहण के कानून में संशोधन करवाने की बात हो या अपना अलग से हरियाणा का हाई कोर्ट लाने की बात हो या एसवाईएल का पानी दिल्ली, राजस्थान और हरियाणा के लिए लेकर आने की बात हो या 108 हिंदी भाषी गांव पंजाब से हरियाणा में शामिल करवाने की बात हो या मेट्रो के विस्तार की बात बादली तक आए, आसोदा मांडोठी तक आए और खरखोदा तक आए, ये सभी बातें सर्व समाज की है। और मैं सर्व समाज से अपील करना चाहता हूं कि इस लड़ाई में, जल और भूमि युद्ध में हर जाति, हर वर्ग, हर धर्म को शामिल होके और इस लड़ाई को विजय की तरफ लेकर के जाना चाहिए। नमस्कार।